नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं अर्जुन। टीम इंडिया और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का तीसरा मैच भारतीय टीम ने काफी शर्मनाक तरीके से गंवा दिया। इस मैच के बाद इंग्लैंड क्रिकेट टीम के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी Michael Vaughan ने Ajinkya Rahane को लेकर बड़ा बयान दिया। दरअसल इंग्लैंड के पूर्व कप्तान Michael Vaughan ने भारतीय टीम के उपकप्तान Ajinkya Rahane को टीम इंडिया के सबसे बड़ा सिरदर्द बताया है और उनको प्लेइंग इलेवन से बाहर करने की सलाह दी है। क्रिकबज के साथ बातचीत करते हुए इंग्लैंड के पूर्व कप्तान Michael Vaughan ने कहा कि Ajinkya Rahane टीम इंडिया के लिए एक इश्यू है। भारत को जैसे इंग्लैंड ने जैक क्राउली और डोमिनिक सिबले को बाहर किया, उसी तरह से टीम में चेंज करना चाहिए। आपको बता दें, टीम इंडिया के उपकप्तान Ajinkya Rahane ने इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना आखिरी शतक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मेलबर्न में खेले गए टेस्ट मैच में जड़ा था। उसके बाद से ही भारतीय उपकप्तान का बल्ला खामोश ही नजर आया। इस सीरीज में रहाणे के बल्ले से तीन टेस्ट मैचों में महज एक अर्धशतक निकला। बहरहाल टीम इंडिया और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज के तीसरे मैच पर एक नजर डालें तो टीम इंडिया ने इस मैच में टॉस जीता था। पहली पारी में टीम इंडिया ने अठहत्तर रन ही बनाए, जिसके जवाब में इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने चार सौ बत्तीस रनों का विशाल टोटल खड़ा किया। दूसरी पारी में टीम इंडिया दूसरी पारी में टीम इंडिया मात्र दो सौ अठहत्तर रन ही बना पाई और तीसरा टेस्ट मैच भारतीय टीम ने एक पारी और छिहत्तर रनों से गंवा दिया। टीम इंडिया और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज का चौथा मैच लंदन में खेला जाएगा। ये मैच दो सितंबर से खेला जाएगा और इस समय टीम इंडिया और इंग्लैंड दोनों ही इस सीरीज में एक एक की बराबरी पर है। सीरीज का अगला मैच दोनों ही टीमें जीतना चाहेगी और अपने विरोधी टीम पर दो एक की शानदार बढ़त हासिल करना चाहेगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।